नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस scoremore चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग करने वाले हैं प्रैक्टिस सेट 4। हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। इसके पहले जिसने प्रैक्टिस सेट 1, 2 और 3 नहीं देखा है वो कृपया करके डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसको जा करके देखे। पहला क्वेश्चन हमारा है, टेस्ट क्रिकेट इतिहास में सबसे कम आयु में शतक बनाने वाला खिलाड़ी कौन सा है? सबसे कम उम्र में शतक बनाने वाला खिलाड़ी हैं मोहम्मद अशरफुल। मोहम्मद अशरफुल जो हैं वो बांग्लादेश के खिलाड़ी हैं। उन्होंने श्रीलंका के खिलाफ 2001 में अपना पहला टेस्ट शतक बनाया था। उन्होंने, ये उनका पहला मैच भी था। उस दिन वो जिस दिन मैच खेल रहे थे उस दिन उनकी उम्र 17 साल और 61 दिन थी। इस उम्र में उन्होंने अपना पहला शतक बनाया था और पहले ही मैच में, और ये सबसे कम उम्र के शतक बनाने वाले खिलाड़ी हैं। बात करते हैं हम लोग सचिन तेंदुलकर की, क्रिकेट के भगवान कहने जाने वाले Sachin Tendulkar, playing it my way, इनका एक बायोग्राफी है, ये आपको कभी टाइम मिले तो पढ़िएगा। सचिन तेंदुलकर ने अपना <clears throat> सबसे पहला शतक बनाया था 1990 में। ये उस समय 17 साल 107 दिन के थे। 17 साल 107 दिन के थे। इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ 119 रन बनाए थे। बात करते हैं मुश्ताक मोहम्मद की। मुश्ताक मोहम्मद ने 17 साल 178 दिन की उम्र में पाकिस्तान इंडिया के बीच में मैच था, उसमें उन्होंने शतक बनाया था। बात करते हैं नवजोत सिंह सिद्धू की। नवजोत सिंह सिद्धू आज पॉलिटिक्स में हैं, ये पंजाब से बिलोंग करते हैं। इन्होंने अपना पहला टेस्ट शतक 1989 में बनाया था पाकिस्तान के विरुद्ध मैच खेलते समय। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष की यदि बात की जाए तो वो थे हमारे बदरुद्दीन तैयब जी। बदरुद्दीन तैयब जी को भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया था 1887 में। 1887 में बदरुद्दीन तैयब जी मद्रास के सेशन में बनाए गए थे राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष। आगे बात करते हैं हम लोग अब्दुल कलाम आज़ाद की। अब्दुल कलाम आज़ाद 1923 और 1940 इन दोनों सेशंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष रहे हैं। 23 में दिल्ली में एक विशेष अधिवेशन बुलाई गई थी, उसमें इनको अध्यक्ष बनाया गया था। और 40 में रामगढ़ में अधिवेशन हुआ था। 1940 में रामगढ़ में अधिवेशन हुआ और 40 में अब्दुल कलाम आज़ाद फिर से बने और लंबे समय के लिए बने थे। बात करते हैं रफ़ी अहमद किदवई की। रफ़ी अहमद किदवई जो थे वो 1952 में मंत्री बने थे, खाद्य एवं कृषि मंत्री ये चुने गए थे बहराइच से। इन्होंने चुनाव लड़ा, बहराइच से चुनाव जीता था और खाद्य और कृषि मंत्री बने थे। बात करते हैं हम लोग एम ए अंसारी की। एम ए अंसारी 1927 में मद्रास सेशन में बनाए गए थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा रिलेटेड है सुभाष चंद्र बोस के त्यागपत्र के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन हुआ। देखिए बात करते हैं, बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। सुभाष चंद्र बोस ने 1938 और उन्नीस सौ उनचालीस इन दोनों सेशंस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष का चुनाव जीता था। तो 38 में यह सेशन हुआ था हरिपुरा में और उन्होंने इस चुनाव को जीता था और ये उस समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। उनचालीस में भी इन्होंने चुनाव जीत लिया, लेकिन इसकी स्टोरी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है दोस्तों। इस स्टोरी में गांधी जी का काफ़ी अहम रोल रहा था और गांधी जी नहीं चाहते थे कि उनचालीस वाला जो सेशन हो इसमें सुभाष चंद्र बोस नेता बने। तो इस वजह से गांधी जी ने अपने एक काफ़ी करीबी पट्टाभी सीतारमैया को खड़ा कराया, इनको खड़ा कराया था, लेकिन उनको ये सुभाष चंद्र बोस जो थे वो काफ़ी भारी मतों से हराए थे उस सेशन में और उसके बाद उन्होंने इस्तीफा भी दे दिया। 203 मतों से हराए थे, 203 मतों से पट्टाभी सीतारमैया को हराया था किसने? ये सुभाष चंद्र बोस ने। उसके बाद इन्होंने त्यागपत्र दे दिया और त्यागपत्र देने के बाद उस समय के लिए बनाया गया अध्यक्ष राजेंद्र प्रसाद को, चूंकि कोई आगे नहीं आया था इसलिए राजेंद्र प्रसाद को उस समय अध्यक्ष बनाया गया था। यहाँ पे ऑप्शन जो दिया गया है पट्टाभी सीतारमैया, ये आंसर गलत है, हम लोग इसको आंसर टिक करेंगे राजेंद्र प्रसाद को। आगे बढ़ते हैं, मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद के बारे में बात करें हम लोग तो ये <clears throat> पहले क्वेश्चन में मैंने बता दिया है कि ये कब अध्यक्ष रहे थे, इसको आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। पट्टाभी सीतारमैया फुल टाइम के लिए बनाए गए थे 1948 में जयपुर से। जयपुर पड़ता है राजस्थान में, इसका क्या नाम है, एक और पिंक सिटी शायद बोलते हैं। राजेंद्र प्रसाद 1934 में फुल टाइम के लिए बनाए गए और ये बम्बई सेशन से बनाए गए। आगे बढ़ते हैं, सरदार पटेल की बात कर ले। सरदार पटेल हमारे देश आज़ाद भारत के पहले गृह मंत्री, उप प्रधानमंत्री रहे थे। 1931 के सेशन में इनको फुल टाइम के लिए कराची अधिवेशन में बनाया गया था। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा है, यदि एक घटिया वस्तु की कीमत गिर जाती है तो उसकी मांग में क्या अंतर आएगा। देखिए इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है ये, माइक्रो इकोनॉमिक्स है, ठीक है। तो हम लोग घटिया वस्तु की कीमत गिर जाने पर क्या होगी, देखिए मांग उसकी जो होगी, देखिए वस्तु पूरा इकोनॉमी जो हमारा है वो डिमांड और सप्लाई पर डिपेंडेंट है। यदि किसी वस्तु की डिमांड अधिक है तो सप्लाई भी अधिक होनी चाहिए। ये क्लियर क्लियर। यदि चीनी की मांग घर में ज़्यादा है तो घर में खरीद के भी चीनी ज़्यादा आनी चाहिए। लेकिन यदि डिमांड हो गई हमारे पास चीनी पाँच किलो और बाज़ार में पहले मान लीजिए दस रुपये किलो चीनी हुआ करता था, आज चीनी की कमी हो गई और बाज़ार वाला हमको महंगा करके देने लगा। अब हमें चीनी मिलने लगा मान लीजिए बारह रुपया में, और पैसा तो हम घर से उतना ही खर्च करने वाले हैं। अब क्या होगा कि हमारी डिमांड भी कम करनी पड़ेगी, क्योंकि सप्लाई अब कम हो रही है तो डिमांड भी कम करनी पड़ेगी। लेकिन इधर होता क्या है, इधर क्वेश्चन दिया है कि घटिया वस्तु की कीमत गिर जाती है। ऐसी कोई वस्तु है जो घटिया है, उसकी क्वालिटी सही नहीं है, तो उसकी मांग में क्या होगा। देखिए, मांग उसकी जो पहले थी, जिन लोगों को उसकी विशेष ज़रूरत थी वो लोग पहले भी ले रहे थे, और अभी कीमत घट गई है तो भी उसको ज़्यादा लोग प्रेफर नहीं करेंगे, उतने ही लोग लेंगे। कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जिनकी कीमत कम होने पर उनकी मांग बढ़ जाती है, उनको गिफेन वस्तुएं कहते हैं। वो किसी और दिन हम समझा दिया करेंगे आपको, किसी और दिन यदि इकोनॉमिक्स से केवल क्लास लेंगे तो समझा देंगे। बात करते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की। राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पाँच नंबर क्वेश्चन हमारा है कि राज्यसभा के संदर्भ में निम्न से कौन सा कथन सत्य है। देखिए, एक एक करके हम ऑप्शन की बात करेंगे। इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं, ये बात बिल्कुल सही है कि एक तिहाई इसके सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं। अगले क्वेश्चन की अगले ऑप्शन की तरफ आते हैं। इसके आधे सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं, ये गलत हो गया। इसके आधे सदस्य, ये भी गलत है। इसके एक तिहाई सदस्य प्रति तीन वर्ष में अवकाश प्राप्त करते हैं, ये भी गलत है। ऑप्शन केवल ए सही है। देखिए, थोड़ा सा और जानकारी इसके बारे में ले लेते हैं। राज्यसभा में टोटल पद बनाए गए हैं दो सौ पचास, लेकिन अभी वर्तमान में दो सौ पैंतालीस इसके सदस्य हैं। इसके सदस्यों की संख्या डिपेंड करती है। अच्छा, इसका चुनाव जो होता है वो विधानसभा के जितने मेंबर्स चुने गए होते हैं वही लोग इसके चुनाव करते हैं राज्यसभा के सदस्यों का। तो ये राज्यसभा के कितने सदस्य होंगे ये डिपेंड करता है जनसंख्या पर। जिस राज्य में जितनी ज़्यादा जनसंख्या उस राज्य में उतने ज़्यादा राज्यसभा के सदस्य। तो अभी जनसंख्या सबसे अधिक किस राज्य की है उस राज्य में सबसे ज़्यादा होंगे राज्यसभा सदस्य। आप हमें कमेंट करके बताएंगे किस राज्य में सबसे ज़्यादा जनसंख्या, यानी जनसंख्या की दृष्टि से कौन सा राज्य भारत में सबसे बड़ा राज्य है। चलिए बात करते हैं, अभी हो गए हमारे दो सौ पैंतालीस सदस्य वर्तमान में, और दो सौ तैंतीस जो इसमें से हैं वो निर्वाचित हैं। दो सौ तैंतीस सदस्य चुनाव करा के आए हैं और बाकी जो बारह सदस्य बच रहे हैं इनको राष्ट्रपति ने आर्टिकल अस्सी के तहत, किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल अस्सी के तहत मनोनीत किया है। ये भी किसी विशेष क्षेत्र से आते हैं, जैसे खेल से, लिटरेचर से, आर्ट्स से वगैरह वगैरह से आते हैं, तो इनको राष्ट्रपति साहब मनोनीत करते हैं और उनको राज्यसभा में बैठने की अनुमति प्रदान करते हैं, राज्यसभा के सदस्य हो जाते हैं। अब बात करते हैं हम लोग हिंटरलैंड क्या है। देखिए, नाम देखने से बड़ा खतरनाक लग रहा है हिंटरलैंड। हिंटरलैंड जो है एक जर्मन शब्द है। हिंटरलैंड क्या है? एक जर्मन शब्द है। इसका मतलब होता है, हिंटरलैंड का मतलब होता है किसी क्षेत्र के पीछे की ज़मीन, किसी क्षेत्र के पीछे की ज़मीन, खास करके हम लोग इसका यूज कहाँ करते हैं, तो व्यापार के लिए प्रयुक्त बंदरगाह का जो पृष्ठ क्षेत्र होता है उसके बारे में। जैसे ये हमारी नदी हो गई, ये नदी हो गई या फिर समुद्र हो गया, समुद्र का ये किनारा हो गया, और यहाँ पे बंदरगाह का जो क्षेत्र होगा वो क्या कहलाएगा, हिंटरलैंड कहलाएगा। दोस्तों हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा देश भौगोलिक रूप से अमेरिका में स्थित होने पर भी राजनीतिक दृष्टि से यूरोप में है। देखिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पिछले ही बार मतलब 66 बीपीएससी में इसको पूछा गया है, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कौन सा ऐसा देश है जो भौगोलिक रूप से अमेरिका में है लेकिन राजनीतिक रूप से यूरोप में है? देखिए ये हो गया हमारा नॉर्थ अमेरिका और ये हो गया हमारा साउथ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका में इधर आता है हमारा मैक्सिको, ये हो गया हमारा अमेरिका और ये हो गया कनाडा। और कनाडा के हम जब ऊपर बढ़ते हैं यानी कि पूर्व उत्तर में आते हैं तो यहाँ पे पड़ता है ग्रीनलैंड। क्या पड़ता है? ग्रीनलैंड। और इस ग्रीनलैंड पे इस यूरोपियाई देश, यहाँ पे पड़ता है एक देश जिसका नाम है डेनमार्क, एक छोटा सा देश है डेनमार्क, जिसका कब्जा है किस पे? इस ग्रीनलैंड पे। तो ये ग्रीनलैंड आधिकारिक रूप से किसका हुआ? यूरोप का हुआ, लेकिन भौगोलिक रूप से किसका हुआ? अमेरिका का हुआ। इसलिए इस क्वेश्चन में कहा गया है कि ऐसे देश का नाम बताओ जो भौगोलिक रूप से अमेरिका में स्थित हुआ और आधिकारिक रूप से यानी राजनीतिक रूप से किसका हो गया? तो राजनीतिक रूप से हो गया वो डेनमार्क का। बात करते हैं हम लोग कैनरी आइलैंड्स की। कैनरी आइलैंड्स जो है वो गल्फ ऑफ फिनलैंड में पड़ता है। इस यूरोप में ऊपर में एक देश है नॉर्वे के बगल में फिनलैंड, जिसको हज़ार झीलों का ये देश कहा जाता है, उसी के गल्फ में पड़ता है क्या? Canary islands. और क्यूबा, क्यूबा को हम लोग बोलते हैं चीनी का कटोरा, बाउल ऑफ शुगर। अच्छा, बाउल का मतलब क्या होता है? ये नहीं कि चीनी का कटोरा, कटोरा लेके चीनी मांगते रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। चीनी का कटोरा कहने का मतलब वहाँ पे चीनी को प्रोड्यूस करने के पर्याप्त मात्रा में साधन है। जैसे हमारे बिहार में आप रोहतास को कह, क्या कहते हैं? चीन, चावल का कटोरा। तो चावल का कटोरा क्यों कहते हैं? क्योंकि वहाँ पे चावल को उपजाने के लिए जो भी चीज़ों की ज़रूरत है वो आसानी से मिल जाती है। चावल ज़्यादा होता है इसलिए नहीं, चावल को उपजाने, बेचने, उसका संरक्षण करने इत्यादि सारी चीज़ की जो जिम्मेवारियां हैं वो अच्छे से वहाँ पे निभाई जाती हैं, अच्छे से वो सारी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। इसलिए हम लोग रोहतास को कहते हैं चावल का कटोरा। और आप लोग क्यूबा और आइलैंड्स का कैपिटल का नाम हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे। बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। हड़प्पा किस वस्तु के उत्पादन में दुनिया में अग्रणी थे? हड़प्पावासी जो थे वो कौन सी वस्तु के उत्पादन में पूरी दुनिया में अग्रणी थे? देखिए हड़प्पावासी जो थे वो कपास के उत्पादन में पूरी दुनिया में आगे थे। सिंधु घाटी सभ्यता को ही, जो सबसे पहले की सभ्यता है सिंधु घाटी सभ्यता, इस सभ्यता में सबसे पहले, ये मान लीजिए हमारा भारत है और इधर में पाकिस्तान है, पाकिस्तान में ये हड़प्पा नगर है, ठीक है, मुझे हिस्ट्री के चैप्टर में हम बताएंगे कभी। तो सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता की जब खोज रहे थे उसमें सबसे पहले खोजा गया था कौन सा शहर? हड़प्पा। हड़प्पा को नगर की उपाधि दी गई है, ठीक है। उस समय पुरातत्विक विभाग के जो निर्देशक थे वो जॉन मार्शल हुआ करते थे और उन्होंने दयाराम साहनी को ये काम दिया कि आप खुदाई का काम लगवाएं, और उन्हें जब खुदाई स्टार्ट करवाई दयाराम साहनी ने तो उन्हें मिला क्या? हड़प्पा। ये पश्चिमी पंजाब में इलाका हुआ करता था, तत्कालिक अभी पाकिस्तान में है। 1921 में इसकी खोज हुई थी हड़प्पा की। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि सूची एक को सूची दो से मिलान करवाना है। देखिए सूची एक में क्या कहा गया है इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इसमें है सांख्य, योग, न्याय और वैशेषिक। ये सब क्या है? ये हिंदू दर्शन है। हिंदुओं के जितने ग्रंथ हैं, धार्मिक ग्रंथ, और उसके पहले जब वेद और वेदांत ये सब लिखे जा रहे थे उसके पहले हिंदू दर्शनों, हिंदू दर्शन के कुछ भाग हुआ करते थे। उसमें से छह दर्शन हिंदुओं के मुख्य हैं। कौन कौन से? तो पहला तो हो गया सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, और उसके बाद आता है मीमांसा। मीमांसा, और मीमांसा के बाद आता है वेदांत। मीमांसा के बाद वेदांत। इसके लेखक के नाम हम बारी बारी से मैच करेंगे। सांख्य जो है इसको बताया था किसने? तो कपिल ने। सांख्य को किसने बताया? कपिल ने। योग पतंजलि गुरु रामदेव जो अभी कराते हैं योग। न्याय के बारे में बात करें तो इसके प्रणेता थे गौतम, और वैशेषिक की बात करें तो इसके प्रणेता कणाद। अब बात करते हैं हम लोग मीमांसा की, तो मीमांसा के प्रणेता थे जैमिनी। मीमांसा के प्रणेता जैमिनी। और वेदांत की बात करते हैं, इसके प्रणेता हो जाएंगे बदरायण। वेदांत के प्रणेता बदरायण। तो ये आप याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करेंगे। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सत्य सुमेलित नहीं है? देखिए बात करते हैं हम लोग प्रथम बौद्ध संगीति की। तो प्रथम बौद्ध संगीति जो हुई थी वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी। देखिए इसके बारे में हम थोड़ा सा अच्छे से जिक्र कर लें। प्रथम अच्छा बौद्ध संगीति कहते किसको है? तो महात्मा बुद्ध के महापरिनिर्वाण, यानी कि बौद्ध धर्म में मरने को कहा जाता है परिनिर्वाण, तो महापरिनिर्वाण के बाद उनके विचारों को संरक्षित रखने के लिए बहुत सारे सम्मेलन होने स्टार्ट हुए ताकि उनके विचारों को आगे तक बढ़ाया जा सके। तो उन्हीं सम्मेलनों को संगीति कहा गया। तो बात करते हैं प्रथम बौद्ध संगीति की, ये हुई थी चार सौ तिरासी। तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व की बात करते हैं तो इसमें प्रथम बौद्ध संगीति हुई थी सप्तपर्णी गुफा। सप्तपर्णी गुफा जो है वो राजगीर में पड़ता है। सप्तपर्णी गुफा कहाँ पड़ता है? राजगीर में। और इस समय प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष जो थे उनका नाम था महाकश्यप। प्रथम बौद्ध संगीति के अध्यक्ष महाकश्यप, और राजा हुआ करते थे उस समय अजात शत्रु। बात करते हैं द्वितीय बौद्ध संगीति की। द्वितीय बौद्ध संगीति तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी और ये वैशाली में, देखिए यही गलत है, ये मगध में नहीं हुई थी। कहाँ हुई थी? वैशाली में हुई थी। और वैशाली में इसके अध्यक्ष कौन थे? तो सावक मीर इसके अध्यक्ष थे। और उस समय राजा कौन थे? कालाशोक। द्वितीय बौद्ध संगीति में राजा कौन थे? कालाशोक। बात करते हैं तृतीय तृतीय बौद्ध संगीति की। तृतीय बौद्ध संगीति जो हुई थी वो दो सौ इक्यावन ईस्वी में हुई और इस समय ये पाटलिपुत्रा में हुई थी, ये बात सही है। और इस समय राजा कौन थे? तो राजा हुआ करते थे अशोक, और उस समय अध्यक्ष थे मोगलीपुतिस। राजा थे अशोक और अध्यक्ष थे मोगलीपुतिस। चतुर्थ बौद्ध संगीति की बात करें तो ये प्रथम शताब्दी से होने लगी। अब ईसा पूर्व खत्म हुआ, शताब्दी आ गई, और ये हुआ था कश्मीर के कुंडलवन में, और उस समय अध्यक्ष थे वसुमित्र और राजा थे अश्वघोष। तो ये सारी बौद्ध संगीति आप याद रखिएगा। पहला हुआ चार सौ तिरासी, दूसरा तीन सौ तिरासी, तीसरा दो सौ इक्यावन और चौथा पहली सदी। ये चारों पूछा जाता है हमेशा एग्जाम में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग रुख करेंगे। गिरनार, अच्छा निम्नलिखित स्थानों पर विचार कीजिए, बताना है कि उपरोक्त, उपरोक्त स्थलों में कौन से जैन वास्तुकला के गौरवपूर्ण उदाहरण है। देखिए जैन वास्तुकला की बात की जा रही है दोस्तों। हम बताते चले कि ये तीनों जो जगह हैं वो जैन धर्म से संबंधित ही हैं, लेकिन इसमें जैन वास्तुकला से संबंधित की जब बात की जाएगी तो उसमें केवल ऑप्शन हमारा सही होगा माउंट आबू, क्योंकि माउंट आबू में माउंट आबू में दिलवाड़ा का जैन मंदिर है। क्या है? दिलवाड़ा का जैन मंदिर। और ये मंदिर जो है वास्तुकला के क्षेत्र में जैन धर्म से रिलेटेड वास्तुकला में अग्रणी है, इसलिए आंसर ये हो रहा है। लेकिन गिरनार के बारे में बात करें तो गिरनार पड़ता है गुजरात के जूनागढ़ जिले में, और यहाँ पे एशियाई शेर काफ़ी पाए जाते हैं। इसके बारे में जब जैन धर्म से रिलेट करेंगे हम तो जो जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर थे नेमीनाथ, उन्होंने अपनी शिक्षा दीक्षा यहीं पाई थी और यहीं पे यहीं पे उनका मृत्यु भी हुआ था। तो इसलिए ये भी रिलेटेड हुआ किससे? जैन धर्म से। रणकपुर की बात करें तो रणकपुर पड़ता है राजस्थान में और यहाँ पे जैन मंदिर है और यहाँ पे पहले जो तीर्थंकर थे जैन धर्म के आदिनाथ, उनको ये जगह समर्पित है रणकपुर। तो ये तीनों जगह जो है जैन धर्म से संबंधित हैं, लेकिन ये माउंट आबू जो यहाँ पे मंदिर है, दिलवाड़ा का मंदिर है, वास्तुकला के क्षेत्र में यदि बात करें तो आगे है जैन धर्म के लिए। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, वन से टू को मिलाना। देखिए इसमें पंचवर्षीय योजनाओं की बात की गई है, हम एक एक करके इसको डील करेंगे। प्रथम पंचवर्षीय योजना ये चली थी इक्यावन से छप्पन तक। द्वितीय पंचवर्षीय योजना छप्पन से इकसठ तक चली थी। तृतीय पंचवर्षीय योजना दोस्तों इकसठ से छियासठ तक चली। चतुर्थ जो थी वो उनहत्तर से चौहत्तर, देखिए यहाँ पे गैप आ गया है, इसके बारे में अभी बात करेंगे हम। और पंचम पंचवर्षीय योजना जो थी वो चौहत्तर से अठहत्तर तक चली। देखिए इसमें एक साल कम रहा, क्योंकि हुआ क्या कि प्रथम द्वितीय पंचवर्षीय योजना जो थी वो एक तरह से सफल योजना कही जा सकती है। प्रथम पंचवर्षीय योजना कल हमने बताया था कि हैरल्ड डोमर हैरल्ड डोमर मॉडल पर आधारित थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना ये थी पीसी महालनोबिस के मॉडल पे। तृतीय पंचवर्षीय योजना थी वो जॉनी और सैंडी के, जॉनी सैंडी और <clears throat> सुखमय चक्रवर्ती, इन दोनों का मॉडल था, उस पर आधारित थी। और चतुर्थ पंचवर्षीय योजना अशोक और रुद्र के मॉडल पर आधारित थी। और पंचम पंचवर्षीय योजना थी वो डीपी धर योजना पे आधारित थी। देखिए जो तीसरी पंचवर्षीय योजना हुई दोस्तों इकसठ से छियासठ, इस बीच में उन्नीस सौ पैंसठ में हमारा युद्ध हो चुक हो गया पाकिस्तान के साथ और इसमें ये योजना लड़खड़ा गई। और आगे जब बढ़े हम लोग चतुर्थ पंचवर्षीय योजना के तहत के लिए तो उनहत्तर से चौहत्तर का जो समय था, तो छियासठ से देखिए उनहत्तर, इसमें बीच में दो साल का गैप रहा, सड़सठ से उनहत्तर, तो इसको बोला गया प्लान हॉलीडे। ये जो था ये मेडन मॉडल के तहत लाया गया था। प्लान हॉलीडे किसके तहत लाया गया था? तो मेडन मॉडल के तहत लाया गया था, इसको बोला गया प्लान हॉलीडे। और आगे एक हमने बताया था पंचम पंचवर्षीय योजना, इस समय सरकार बदल गई थी और इन्होंने चार वर्षों में ही इस योजना को ख़त्म कर दिया था, यानी कि चौहत्तर से अठहत्तर में ही इसको ख़त्म कर दिया था। चलिए हम लोग इसको मैच करते हैं एक एक करके। तो जब मैच कराएंगे तो आएगा <clears throat> प्रथम पंचवर्षीय योजना ये सामुदायिक विकास के लिए थी। द्वितीय पंचवर्षीय योजना की बात करेंगे तो ये तीव्र औद्योगिकरण के लिए हुआ, इसमें बहुत सारे भारी उद्योग बैठाए गए। तृतीय पंचवर्षीय योजना की जब हम लोग बात करेंगे तो इसमें आधारभूत उद्योगों का प्रसार हुआ। और तृतीय पंचवर्षीय योजना में भी एक भारी उद्योग बैठाया गया था, आप उसका नाम कमेंट हमें करोगे कि तृतीय पंचवर्षीय में एक भारी उद्योग कौन सा बैठाया गया था।
आगे बढ़ते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा, चतुर्थ पंचवर्षीय योजना जो है ये रिलेटेड थी स्वावलंबन की प्राप्तियों में स्थिरता से। इसी पंचवर्षीय योजना में इंदिरा गांधी ने नारा दिया था गरीबी हटाओ के लिए। पंचम पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो इसका संबंध था न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम से। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग रुख करेंगे। प्रच्छन्न बेरोजगारी का क्या तात्पर्य है? देखिए दोस्तों, प्रच्छन्न बेरोजगारी क्या होती है, इसमें आंसर दिया गया है ऐसी बेरोजगारी जिसमें श्रमिक की सीमांत उत्पादकता शून्य या ऋणात्मक होती है। देखिए किताबी भाषा आपको समझ में कम आए, मैं इसको थोड़ा सा डिस्क्राइब करता हूँ आपके सामने। मान लीजिए आपका एक खेत है, इस खेत में हम लगा रहे हैं गेहूँ। इस गेहूँ को लगाने, इस खेत को जोतने, गेहूँ का बीज डालने, इसमें पानी डालने वगैरह वगैरह में मान लीजिए चार लोगों की ज़रूरत है और इस काम में मेरा पूरा परिवार लगा हुआ है और कुल मिल के मान लो आठ लोग लगे हुए हैं और काम में कितने लगने चाहिए? चार लोग, लेकिन लगे कितने हैं? आठ लोग, यानी चार लोग कुल मिला के फालतू के लगे हुए हैं इसमें। तो ये चार लोग जो होंगे ना, ये इनके ऊपर जो बेरोजगारी चल रही है ये कहाएगी प्रच्छन्न बेरोजगारी। ठीक है, मतलब इन लोगों की प्रोडक्टिविटी जो है, यानी कि ये लोग जो उत्पादन कर रहे हैं वो जीरो है, क्योंकि चार लोगों का ही काम था, उन्हीं लोगों का केवल उत्पादन माना जाएगा, बाकी लोग तो ऐसे ही लगे हुए थे। तो ये ये जो प्रच्छन्न बेरोजगारी जो है वो गांव में बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलती है। बात करते हैं और कुछ बेरोजगारी के, बेरोजगारी के बहुत सारे टाइप्स हैं, वो हम इकोनॉमी में कभी पढ़ाएंगे आप लोगों को। एक और बेरोजगारी इसमें दी गई है, पहला ऑप्शन हमारा है ऐसी बेरोजगारी जिसमें कुछ समय के लिए ही काम मिलता हो, इसको बोलते हैं हम लोग मौसमी बेरोजगारी। क्या बोलते हैं? मौसमी बेरोजगारी। ये कब होती है? जैसे मान लीजिए धान लगाने का दिन है, धान कौन सा फसल है आप लोग हमें कमेंट में बताइएगा, रबी है कि खरीफ है। धान लगाने का जब टाइम आता है वही <clears throat> जुलाई अगस्त के आसपास जब बरसात होती है, तो उसमें क्या होता है कि बहुत सारे लोग खेतों में जाके काम करते हैं और जैसे ही धान की फसल लग जाती है अब लोगों के पास काम नहीं बचता है। तो ये केवल सीजन आने पर जब रोजगार मिलता है, जिसको बोलते हैं हम लोग मौसमी बेरोजगारी। बाकी समय बैठे हैं तो मौसमी बेरोजगारी है। अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग रुख करेंगे दोस्तों। भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ की गई थी? देखिए भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय जो था वो 1960 में बना था। कहाँ पे? पंतनगर। पंतनगर उस समय यूपी में पड़ता था, अब यूपी बट गया तो उत्तराखंड में पड़ता है कौन सा? पंतनगर। ये गोविंद वल्लभ पंत के नाम पे पंतनगर है, ठीक है। इसका निर्माण करवाया था किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। कानपुर के बारे में एक चीज़ बड़ा प्रसिद्ध है, कानपुर को हम लोग उत्तर भारत का मैनचेस्टर भी बोलते हैं, ठीक है। और संपूर्ण भारत का मैनचेस्टर किसको बोलते हैं ये हमें आप कमेंट में बताएंगे। जबलपुर महाराष्ट्र मध्य प्रदेश में पड़ता है, यहाँ पे मध्य प्रदेश का हाईकोर्ट है। फैजाबाद, फैजाबाद का नाम अब चेंज करके अयोध्या कर दिया गया। अयोध्या इसी ज़िले में पड़ता है और उस पूरे ज़िले का नाम हो गया अयोध्या। आगे क्वेश्चन की तरफ हम रुख करेंगे। भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? देखिए, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन के बारे में हम पिछले दिन भी चर्चा कर चुके हैं, फिर से आज एक बार चर्चा करेंगे। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन जो है वो 9 दिसंबर 1946 को हुआ था। इस दिन अध्यक्ष चुने गए थे कौन? सच्चिदानंदन सिन्हा। सच्चिदानंदन सिन्हा कहाँ से हैं इसके बारे में हमने पिछले वीडियो में बताया था, आप लोग कमेंट करके बताएंगे। इसके बारे में एक छोटी सी कहानी है सच्चिदानंद सिन्हा के बारे में, मैं यहाँ पे जिक्र कर दूँ। सच्चिदानंद सिन्हा जब वकालत करके ब्रिटेन से लौट रहे थे तो हवाई जहाज़ में इनसे एक पंजाबी वकील ने पूछा कि आप कहाँ से हैं, वहाँ से? सच्चिदानंद सिन्हा ने तपाक से जवाब दिया कि हाँ मैं तो बिहार से हूँ। उस पंजाबी वकील ने कहा बिहार, बिहार कहाँ पड़ता है, बिहार नाम का तो कोई जगह ही नहीं है इंडिया में। इनको ये बात खटकी, अच्छा भाई बिहार तो नहीं है तो बंगाल के अंदर आता है। तब जाके ये जब इंडिया में पहुँचे हैं उस समय से ये बिहार की मांग को उठाए हैं और 1912 में जाके फाइनली बिहार बना हमारा, ठीक है। तो इसमें सबसे अग्रणी भूमिका किसकी रही थी? सच्चिदानंदन सिन्हा की रही थी और ये आरा से थे, ठीक है। उस समय शाहाबाद से थे, अभी इनका घर पड़ता है बक्सर में। 9 दिसंबर 1946 की पहली बैठक हो गई। तत्काल 11 दिसंबर को फिर से बैठक होती है और सच्चिदानंद सिन्हा को अध्यक्ष पद से हटाया जाता है और इसमें अध्यक्ष बनाया जाता है 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। संविधान की बहुत लंबी चौड़ी कहानी है, कितने दिनों में लिखा गया था संविधान को ये आप हमें कमेंट करके ज़रा बताएंगे। देखें आप लोग कितना अभी तक पढ़ें और समझें। क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ बढ़ते हैं। आकस्मिकता निधि को राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है? देखिए, एक ऐसी निधि है जो इस निधि का गठन जो है बाबू वो किया गया है किसके <clears throat> द्वारा? संसद के द्वारा, और ये आर्टिकल 267 में इसका वर्णन किया गया। संविधान के आर्टिकल 267 में वर्णन किया गया है कि आकस्मिकता एक निधि होगी, लेकिन इसमें से जब पैसे निकालने की बारी आएगी तो उससे संसद से स्वीकृति लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। किसको? राष्ट्रपति साहब को। ये वहाँ से पैसे निकाल सकते हैं। तो इस निधि में अभी 500 करोड़ रुपया रखा रहता है, ठीक है। वो जब देश संकट की स्थिति में आ जाएगा, राष्ट्रपति साहब को ऐसा लगेगा कि नहीं आकस्मिकता निधि से पैसा निकाल के अब देश में देना चाहिए, तो वो बिना किसी की स्वीकृति के उस आकस्मिक निधि से पैसे निकाल सकते हैं, ठीक है। इसका गठन करती है संसद, लेकिन इस पर रोक नहीं लगा सकती है। निम्न में से कौन सी एकेडमी भारत में नृत्य, नाटक तथा संगीत के विकास को प्रोत्साहन देने के लिए उत्तरदायी है? देखिए काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, एक एक करके हम लोग इसको समझेंगे।
तो इसका आंसर होगा दोस्तों देखिए बी जो है वो गलत है। इसका आंसर होने वाला है दोस्तों ए। इस संगीत एकेडमी का नाम हो गया है संगीत नाटक एकेडमी, संगीत नाटक एकेडमी। और ये ललित कला एकेडमी और साहित्य एकेडमी, ये तीनों एकेडमी जो है ना दोस्तों, ये दिल्ली में एक ही भवन में है। उस भवन का नाम है रविंद्र भवन। ये तीनों एकेडमी जो है, ललित कला एकेडमी, संगीत एकेडमी और साहित्य एकेडमी, तीनों एक ही भवन में है, रविंद्र भवन में। और भी इसके बारे में हम बात कर लें तो ललित कला एकेडमी जो है वो किसके लिए काम करता है? तो मूर्ति कला, चित्रकला, ग्राफ कला, इसके लिए कौन काम करता है? ललित कला एकेडमी। इसका गठन हुआ था 5 अगस्त उन्नीस सौ चौवन को, ललित कला एकेडमी का। बात करते हैं संगीत नाटक एकेडमी, इसका गठन हुआ था 31 मई उन्नीस सौ तिरपन को। और साहित्य अकादमी जो है <coughs> इसका गठन हुआ था 12 मार्च उन्नीस सौ चौवन को। और फोर्थ ऑप्शन जो है दोस्तों, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा, ये कह सकते हैं कि संगीत नाटक एकेडमी का ही बेटा है, मतलब उसी का ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है। ठीक है, 1975 से ये इंडिपेंडेंट हो गया। अब जितने भी एक्टर आपको अपने देश में दिखते हैं वो सब लोग आके यहाँ पे क्या सीखते हैं? एक्टिंग। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्न में से कौन सी एकेडमी भारत में नृत्य, नाटक तथा संगीत के विकास को प्रोत्साहन देने के लिए उत्तरदायी है? तो ऑप्शन बी न होके कौन सा ऑप्शन होने वाला है? ए। पूरा नाम लिखना, संगीत नाटक एकेडमी, स्थापना 31 मई उन्नीस सौ तिरपन। आगे बढ़ते हैं, 18 नंबर क्वेश्चन की ओर रुख करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कौन सा कथन सत्य नहीं ये निकालना है आपको। देखिए, बयालीसवें संविधान संशोधन के अंतर्गत लोकसभा तथा प्रदेश की विधानसभाओं का अवधिकाल 5 वर्ष से बढ़ाकर 6 वर्ष कर दिया गया। ये बात सही है। अब आप लोगों के जिम्मे काम बचता है ये हम नहीं बताएंगे। आप लोगों के जिम्मे काम ये है कि कब फिर 6 से 5 हो गया, इसके बारे में सर्च करके मुझे बताइएगा। 5 से 6 तो हमने बता दिया। बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 में सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी गठित की गई थी इंदिरा गांधी के नेतृत्व में। इंदिरा गांधी चूंकि उस समय प्रधानमंत्री थी और कमेटी जो गठित की गई उसका नेतृत्व कौन कर रहा था? सरदार स्वर्ण सिंह। इसलिए उस कमेटी का नाम क्या पड़ा? सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। अगले ऑप्शन की तरफ रुख करते हैं। प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति लोकसभा को भंग कर सकते हैं। बात बिल्कुल जायज़ है, कर सकते हैं, क्योंकि यही जो है प्रधानमंत्री वो पूरे कैबिनेट के हेड हैं, तो ये कहेंगे तो लोकसभा भंग कर देंगे। बात आगे बढ़ते हैं। धन विधेयक राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किए जाते हैं, यही बात सही है। धन विधेयक जो है वो केवल व केवल लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है।
ऑप्शन डी की बात करते हैं, राज्यसभा के एक तिहाई सदस्य प्रत्येक तीन वर्ष की अवधि में समाप्त होने पर सेवानिवृत्त होता है। ये गलती है, ये धरा गया। तीन वर्ष नहीं दोस्तों, दो ही वर्ष की अवधि में सेवानिवृत्त हो जाते हैं। चूँकि वन बाई थ्री ई दो साल में, वन बाई थ्री फिर अगले दो साल में, फिर अगले दो साल में वन बाई थ्री, तो देखिए पूरा का पूरा क्या हो गया, वन हो गया। तो इस <coughs> इस तरह से कह सकते हैं कि राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है और प्रत्येक दो वर्ष में वन थर्ड इसमें से सदस्य जो होते हैं वो रिटायर्ड हो जाते हैं। तबीयत थोड़ा सा ख़राब है इसलिए कल मैं वीडियो नहीं ला पाया था, आज भी ख़राब है लेकिन मैं वीडियो आप लोगों के लिए ला रहा हूँ चूँकि आप लोग <coughs> पसंद कर रहे हैं इसको। वह कौन सा रेल मार्ग है जिस पर सर्वाधिक इस्पात कारखाने हैं? देखिए इसके बारे में हम बात कर लें, ऑप्शन होगा इसका मुंबई हावड़ा वाया रायपुर। ये रेल मार्ग जो है इसमें सबसे ज़्यादा लौह इस्पात के कारखाने हैं। आगे मैं इसका आप लोगों को मैप दिखा दूं। देखिए दोस्तों, ये मुंबई से हावड़ा तक का ये रेलवे लाइन हो गया और इसमें देखिए भुसावल, नागपुर, गोंदिया, बिलासपुर, रायपुर, टाटा, राउरकेला और ये खड़गपुर, इन सब जगह पे क्या है, लगभग लगभग सारे जगहों पे इस्पात का कारखाना है। इसलिए सबसे ज़्यादा इस्पात का कारखाना किस रेल लाइन पे मिलेगा आपको, तो वो हो गया हमारा <clears throat> मुंबई हावड़ा वाया रायपुर वाला लाइन। इसलिए ये आंसर सही हो गया हमारा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। लीलावती पुस्तक किससे संबंधित है? तो लीलावती पुस्तक जो है वो गणित से संबंधित है। इसको लिखा किसने था? तो भास्कर द्वितीय ने लिखा था। ठीक है, खगोल शास्त्र से संबंधित सबसे प्राचीन पुस्तक इंडिया में है, उसको बोलते हैं सूर्य सिद्धांत। आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।